मैं हूँ अफीसा खान और आप देख रहे हैं बोल्ड स्काई कई बार ज्यादा नंगे पैर चलने या फिर नए और टाइट जूते पहनने की बचा से पैरों में छाले पढ़ जाते हैं इसके अलावा पैरों में छाले पढ़ने की कई और कारण जैसे जूतों में बहुत ज्यादा ताप मान होना, सन बन होना, ईलर्जी, रियक्शन और जलन होना भी हो सकते हैं वैसे तो छाले कहीं भी हूँ तकलीफ पहुंचाते हैं, लेकिन पैरों में छालों की तकलीफ ज्यादा तकलीफ दे लगती है, क्योंकि पैरों से चली बिना तो कोई काम कर नहीं सकते न, जिस वज़ा से हमें मुश्किल भी होती है. कुछ लोग इसे ठीक करने के लिए फोर देते हैं, जो की बहुत दर्द भरा काम है. इसलिए आज हम इसे ठीक करने के लिए कुछ घरी लोग चार आपको बताएंगे, जिससे इस्तमाल करके आप बड़ी आसानी से पैर के छालों को दूर कर सकते हैं. बात करेंगे सबसे पहले केस्टर ओयल की. केस्टर ओयल चाले को मौश्टराइज करता है, जिससे खुजली से रात मलती है. आपको करना बस यह है कि रात को सोने से पहले कॉटन के साथ चाले पर केस्टर ओयल लगाएं, इसे दो तीन दिन तक लगाते रहें, चाला सूप कर ठीक हो जाएगा और आपको दर्द भी नहीं होगा. बात करेंगे अब ग्रीन टी की. ग्रीन टी में मौशूद एंटी इंफ्लामेंटरी गुण चाले के दर्द को कम करने के साथ इसे ठीक करने में मदद करते हैं. इसे प्रयोग में लाने के लिए एक कप गर्म पानी में प आपको काफी जादा फायता महसूस होगा. बात करेंगे अब टी ट्री ओल की. टी ट्री ओल में एंटी बैक्टीरिल और एंटी एस्ट्रिजेंट गुण होते हैं जो चालों से रहा दिलाने में मदद करते हैं. आपको करना ये है कि एक कप साधारन पानी और नारियल का तेल मिक्स करके इसमें कुछ बूंदें टी ट्री ओल की मिलाएं. अब इस मिश्रण को पैरों के चालों पर लगा लें. बात करेंगे अब अलोवेरा की. अलोवेरा में एंटी इंफ्रमेंटरी और एंटी बैक्टीरिल और शिदिय गुण होते हैं जो चाली ठीक करने में मदद क करते हैं. इसके लिए करना आपको बस यह है कि ताजा अलोवेरा जल को चालो पर लगाएं और 20 मिनट बाद हलके गर्म पानी से इसे धोलें. बात करेंगे अब अपल साइडर विनेगर की. इसे इस्तिमाल करने के लिए आप एक कठोरी में अपल साइडर विनेगर लें और इसमें थोड़ा पाने मिक्स करके इसे कॉटन की मदद से चालो पर लगा लें. फिर इसकी सूफने पर पैरों को हलकी गरम पानी से धोलें. तो ये थे उपाया कि किस तरह पैरों के चालों को आप घरीलू नुस्खों के जरीए दूर कर सकते हैं. इसे के साथ इज़े अजा